हुआ है। सबसे पहले इसमें चाहिए आपको structural welder, millwright fitter, pipe fitter और हेल्पर। तो सैलरी की अगर हम बात करें तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है फिर से आपके एक नए वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो खास इंपॉर्टेंट उन भाइयों के लिए होने वाला है जो मेरे भाई क़तर जाना चाहते हैं। जी हाँ, क़तर के लिए बहुत ही अच्छा एक डिमांड आया हुआ है। कंपनी का नाम है Nasser AL-Hajri NSH Qatar, उसके लिए डिमांड आया हुआ है। तो आज इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि ये कंपनी कैसी है, कंपनी के पास कौन-कौन से प्रोजेक्ट हैं, कौन-कौन सा इंटरव्यू आया हुआ है और कितनी सैलरी है, क्योंकि सैलरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सैलरी को लेके बहुत ज़्यादा अफवाहें हैं। लोग बोल रहे थे कि सर फीफा वर्ल्ड कप ख़त्म होते ही सैलरी कम हो जाएगी। तो आज इस वीडियो में ये भी क्लियर हो जाएगा कि क्या क़तर ने अपनी सैलरी कम की है या सैलरी उतनी ही है जितनी फीफा वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले थी। तो बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर हम नासिर अल हाजरी की बात करें तो ये company one of the leading contractor company है क़तर के अंदर। और अगर इसकी एक्सपर्टीज़ की अगर हम बात करें तो ये कंपनी की एक्सपर्टीज़ है civil, building, mechanical piping and equipments of electrical and instrumentation work. साथ में कंपनी जो काम करती है oil and refinery, petrochemical plants, steel plants, chemical plants, fertiliser plants, cement plant, erection of heavy equipment, plant piping, total mechanical as well as electrical instrumentation field. तो ये कंपनी जो है इन फील्ड्स पे काम करती है। तो और कंपनी के पास अभी जो प्रोजेक्ट है वो डिफेंस और मिलिट्री से रिलेटेड अभी ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स है, जिसके लिए ये कंपनी आई है अपने इंडिया में इंटरव्यू के लिए। अब इस कंपनी में बेसिकली पांच कैटेगरीज का डिमांड है जो कि आया हुआ है। सबसे पहले इसमें चाहिए आपको structural welder, millwright fitter, pipe fitter और हेल्पर। तो सैलरी की अगर हम बात करें तो सैलरी वही है जो फीफा वर्ल्ड कप से पहले सैलरी मिलती थी। अगर हम हेल्पर की सैलरी की बात करें तो हेल्पर की जो सैलरी है एक हज़ार प्लस फूड, या यूँ कहें एक हज़ार प्लस तीन सौ, तीन सौ कतरी रियाल जो है वो फूड का है, एक हज़ार कतरी रियाल बेसिक सैलरी है हेल्पर की। यही सैलरी फीफा वर्ल्ड कप से पहले मिलती थी। तो बीच में बहुत सारी अफवाहें उठी थी कि अब क़तर में सैलरी कम हो जाएगी। तो दोस्तों ये इंटरव्यू से एक चीज़ क्लियर हो गया कि क़तर में सैलरी कम नहीं होगी, जो सैलरी आपको पहले मिलता था वही सैलरी आज भी मिलेगा। ऐसी अगर हम मिल राइस फिटर की बात करें तो उनकी सैलरी तेरह सौ प्लस फूड है। और अगर स्ट्रक्चरल वेल्डर या स्ट्रक्चरल फिटर की बात करें तो उनकी सैलरी हज़ार से तेरह सौ प्लस फूड है। वो डिपेंड करता है आपके इंटरव्यू के ऊपर। तो सैलरी कम नहीं है, सैलरी उतना ही मिल रहा है। तो जो मेरे भाई क़तर जाना चाहते हैं, क़तर का भी इंटरव्यू आना शुरू हो गया है और 2023 में धीरे धीरे काम जो है खुल रहे हैं। क़तर में जो फीफा वर्ल्ड कप के दौरान बहुत सारे कंस्ट्रक्शन के काम हुए थे, बहुत सारे डेवलपमेंट के काम हुए थे, अब वो फिर से दोबारा स्टार्ट हो गए हैं। तो क़तर में भी अब आपको वीज़ा मिलना शुरू हो जाएगा। क़तर से भी इंटरव्यू आना शुरू हो गया है, क्योंकि क़तर रुकेगा नहीं।
जो उसके प्रोजेक्ट्स अभी अधूरे हैं या जो अभी प्रोजेक्ट्स उसके पूरे नहीं हुए हैं, जो अभी डेवलपमेंट्स के काम अभी उसके रह गए हैं, वो धीरे धीरे करके एक एक अपने प्रोजेक्ट्स को पूरा करेगा, क्योंकि वो आने वाले समय में एक टूरिस्ट प्लेस के रूप में अपने आप को दिखाना चाहता है। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दें, दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद।